चबली एक्टर जिसके पास ना कान था ना पैसा, मजबूरी में आकर उसे अपने बीवी के गहने बेचने पड़े मकान मालिक ने घर से बाहर निकाल दिया, इसलिए राते उसे बस तो पे रहकर गुजारनी पड़ी अपनी भूख मिटाने के लिए उसे 25 डोलर में अपना फेवरेट कुटा तक बेचना पड़ा फाइलि उसे हीरो बनाया गया उस मूवी में और मूवी को रिलीज किया गया उस मूवी का नाम था रोकी जो कि सूपर हिट साबित हुई बंदे का नाम है सिल्वेस्टर स्टेलोन जिस बंदे को 25 डोलर के लिए अपना कुटा बेचना पड़ गया था आज वो 500 मिलियन डोलर का मालिक है है ना इंस्पारिंग बात? भाई कोरोना वाइरस का खौफ है यह मानना पड़ेगा क्योंकि आज कोरोना वाइरस के चक्कर में दुनिया का लगबग हर इंसान मास्क पहन के ही घर से बाहर निकल रहा है पहनना भी चाहिए सही बात है लेकिन क्या आपको पता है कि इस पूरी दुनिया में हर साल लगबग 13 लाख लोग सडक दुरगटना में अपनी जान रवा देते हैं और वो भी इसलिए क्योंकि वो हेलमेट नहीं पहनते क्या यह सही है? नहीं इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब भी आप बाइक राइट करने के लिए घर से बाहर निकलें तो मास के साथ साथ हेलमेट जरूर पहनें इस वीडियो को शेर करें ताकि कोरोना के साथ साथ सडक दुरगटनाओं में जाने वाली जानों को भी हम लोग बचा सकें जनहित में जारी जान है तो जहाँ पुराने समय में लोग तांबे के बरतनों को बहुत इस्तमाल किया करते थे पर बीच में इनका चलन कम हो गया था लेकिन तांबे के बर्तनों की खासितों की बज़े से लोग फिर से इने खरीद रहे हैं और इस्तमाल भी कर रहे हैं मैं भी कर रहा हूँ पर सवाल यह कि ऐसा क्यों तो चलिए मैं आपको बताता हूँ देखिए ऐसा है कि तांबे के बर्तरों में रात में पानी भरके रखने से और फिर सुबह उड़ते ही इसी पानी को खाली पेट पीने से आपके बॉड़ी की इम्यूनिटी पावर बढ़ती है इनमें खाना खाने से पानी पीने से आपके बॉड़ी की बैक्टीरिया और वाइरस से लणने की शमता भी बढ़ती है गाइस है ना एमेजिंग फैक्ट क्या आप लोग भी तांबे के बरतन इस्तमाल करते हैं चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो उसके लिए यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो मुझे फोलो करना मत बोलेगा मिलते हैं अगली वीडियो में जैपनीज लोग टेक्नोलिजी में तो आगे हैं ही वो लोग नेचर का भी पूरा खयाल रखते हैं क्योंकि वो ये बात जानते हैं कि नेचर है तो इंसान का अस्तित्व है बिना नेचर के इंसान जिन्दा नहीं रह सकता अब इसके लिए वो लोग क्या करते हैं एक सिंपल example से बताता हूँ, देगे वहाँ पर एक newspaper चलता है जिसका नाम है Green Newspaper, अब क्या खास बात है इसकी, आप लोग जानके हरान रह जाएंगे उस Green Newspaper के अंदर छोटे-छोटे से बीच डाले वे होते हैं जैसे आप newspaper को पढ़के उसे मिट्टी में दबा देंगे तो उसमें से पोधे उगाएंगे Oh My God, है ना Amazing Fact Guys, ऐसे ही Amazing Facts के लिए YouTube पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर आप Instagram पे देख रहे हैं तो मुझे follow करना मत भूलेगा मिलते अगली वीडियो में